गुड इवनिंग फ्रेंड्स वेलकम बैक टो माई चैनल तो फ्रेंड्स मैं अपने गाडन का नाइट ओवर वी दिखाऊंगी और वो बाते सेयर करूंगी आप लोगों से कि मैंने गाडनिंग की सुरूआत कैसे की और कितने प्लांट से मैंने सुरू किया था अपना गाडन और आज देखिये मेरे पास कितने सारे कॉंटिटी में प्लांट हो गए हैं तो आज कुछ-कुछ बाते मैं आप लोगों से सेयर करूंगी गाडनिंग का तो आज का मेरा टॉपिक यही है कि नाइट में मेरा गाडन कैसे दिखता है और मैंने गाडनिंग की सुरूआत कैसे क तो सबसे पहले तो मैं नाइट वियूँ आप लोग से सेयर करती हूं फ्रेंड्स कि कितना सांत लगता है गाडन नाइट में और आज कल की भाग दोड की जिंदगी में जब हम ठक हार कर अपने गाडन में आते हैं और इन प्यारे-प्यारे फूलों को देखते हैं तो आप स आप समय निकाल करती हूं और आप समझी सकते हैं जब भी किसी प्लांट को यदि हम अपने गाडन में लाते हैं तो उसकी पूरी जिम्मेदारी हमारे उपर हो जाती है और हमारा भी मन उसनी में लगा रहता है कि कैसे हम इन को बढ़ा करें कैसे इन में फ्लावरिंग हो और जैसे जैसे वो growth लेता है friends तो हमारा ध्यान पूरा उसकी growth पर लगा होता है कि कब बड़ा होगा कैसे होगा तो इस तरह से मैंने कुछ बाते आप लोग से सेयर की है और कुछ बाते ये हैं friends कि मैंने gardening की सुरुवात कैसे की है तो मुझे भी gardening करते ज्यादा वक्त नहीं हुआ है लगबर डेड़ साल हो रहे हैं क्योंकि हम तो पहले किराया में रहते थे लेकिन जब हमने अपना घर खरीदा उसके बाद मैंने gardening की सुरुवात की gardening का सुख तो मुझे बहुत पहले से था लेकिन आप समझ सकते हैं खुद का घर और किराया के घर पे कितना अंतर होता है तो मैंने जब अपना घर लिया तो उसी समय मैंने मन बना लिया था कि मैं terrace garden करूँगी और बहुत अच्छे से करूँगी सुरुवात तो सबसे पहले तो मैंने जहां पर मैं किराय से रहती थी वहां पर भी मैंने कुछ प्लांट रखे थे ज्यादा quantity में नहीं रखे थे लेकिन कुछ प्लांट रखे थे उन्हीं प्लांट से मैंने यहां अपने घर पर सुरुवात की थी और मैंने कुछ गमले भी खरीदे थे और कुछ grow bag से सुरुवात की थी तो grow bag को मैं हमेशा इसलिए बोलती हूँ कि grow bag में आप सुरुवात कीजिए जितने भी जो नए gardeners हैं उनके लिए तो मेरी यही सलाह है कि यदि आपके पास गंबले एवलेवल नहीं है तो आप grow bag जो चावल की बोरियां आती है उनसे आप घर पर ही machine से या फिर आसपास किसी से grow bag बनवा लीजे और उनसे आप सुरुवात कीजिए क्योंकि किसी चीज की सुरुवात होनी जरूरी होती है फिर उसके अंध के बारे में आप मस सोचिए पर नाम अच्छा ही मिलेगा आपको यदि आप सुरुवात करेंगे और आपका इंट्रेस्ट बढ़ेगा तो आगे आपके पास pot वगरा भी आप लेने के लिए चुक होंगे तो मैंने भी इसी तरह से कुछ pot और grow bag से मैंने सुरुवात की थी फिर धीरे करते करते देखें मेरे पास कितने सारे pot भी हो गए है और कितने सारे plant हो गए है तो अपने सौक को पूरा करना भी है हमें और budget का भी ख्याल करना है तो एक साथ सब कुछ तो नहीं हो पाता है friends क्योंकि प्लांट भी महंगे होते हैं और पॉट भी महंगे होते हैं तो हम यदि सोचें कि हम पॉट भी खरीद ले और प्लांट भी ले ले एक साथ तो ऐसा तो नहीं हो पाता है पैसे की कमी हमेशा हो ही जाती है चाहे कोई भी रहे ऐसा मुझे लगता है और धीरे-धीरे करके यदि आप पॉट लेते जाएंगे एक एक करके करके तो कहते हैं ना फ्रेंट्स की बून बून में घड़ा भरता है इसी तरह से यदि आप एक एक पॉट एक पॉट करके लेते जाएंगे तो आपके पास बहुत सारे पॉट कलेक्ट हो जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने इतने सारे गंबले कैसे खरीद ले, इतने सारे प्लांट कैसे ले लिए, एक साथ लेने में लगता है कि इतने सारे पैसे हमारे पास कैसे आएंगे, क्योंकि फ्रेंट्स नर्सरी में भी बहुत महंगे हो गए हैं प्लांट, तो हमेशा मैं जब भी गार्डनिंग की ने बात करती हूँ तो हमेंसा मैं ये बत जरूराप log से सेयर करती हूँ की आप लोग cutting से प्लांट लगाईए हमेंसा मैं इस चीज को प्राथमिक्ता देती हूँ की cutting से आप अपने घर पर ही बहुत सारे प्लांट तयार कीजिए हालकि आपके पास अलग अलग वैराइटी के प्लांट तो नहीं होंगे लेकिन एक ही प्लांट आपके पास बहुत दिनों तक चलता रहेगा सालों साल आपके पास बरकरार रहेगा आपका प्लांट और प्लांट की संख्या भी बढ़ेगी और आपका गार्डन भी फूलों से भरा ह तो आप धीरे धीरे इसी तरह से आप gardening की सुरुवात कीजिए, ऐसे plant का चुनाओ कीजिए, जो आपको आसपास के पडोसियों से मिल जाए, आसानी से, और उनकी cutting जो easy से ग्रो हो जाती है, ऐसे plant का चुनाओ कीजिए, जैसे कोलियस है, हिबिसकस है, देसी हिबिसकस की बहुत स सारी वेराइटी आपको मिल जाएगी, चाहे गाओं हो, चाहे सहर हो, सदा बहार है, तो इस पर भी मैं एक दिन topic बनाऊंगी, कि कौन-कौन से plant को हम बिना पैसे खर्च किये, हम अपने गार्डन की सुरुवात करें, तो आज तो मैं कुछी बात आप लोगों से से शेयर कर कि मैंने गाडनिंग की सुरुवात कैसे की, फिर मैंने दो-चार प्लांट लाए और फिर इधर उधर से भी लेकर आये, पडोसियों से भी कुछ प्लांट में खरीद कर आई, और कुछ नर्सरी से खरीद कर लाए, फिर उसके बाद मैंने फ्रेंड सबसे मेन काम मैंने किया कटिंग से ग्रो करना सुरुवात किया था, कटिंग से मने बहुत सारे प्लांट तयार किये और अपने गाडन को बिल्कुल फूलों से भरा, और मेरे गाडन में ज्यादा क्वांटिटी में प्लांट हमेशा दिखाई देते हैं आपको, और अभी भी मैं जब भी वीडियो बनाती हूं, आप लोग से जरूर सेयर करती हूं, कि आप कटिंग लगाईए, एक कटिंग नहीं, कम से कम आप आट से दस कटिंग लगाईए, क्योंकि जरूरी नहीं है, कि जितने भी हम कटिंग लगाते हैं, सबकी कटिंग आसानी से ग्रो हो जाए, कुछ कटिंग जो है सक कटिंग लगाया है और मेरी कटिंग ग्रो भी हुई है तो ऐसा नहीं है कि कटिंग कभी ग्रो नहीं होती है आप बीच में ट्राइ तो कीजे अगर आप अगर ट्राइ करते रहेंगे तो हो सकता है ग्रो होगी तो भी ठीक है आखिर उसी की कटिंग को हम यहां वहां फेक देते हूँ तो यदी आपके पास ज्यादा PLANTS हो जाते हैं तो उस कटिंग को आप किसी को दे भी सकते हैं PLANTS अगर किसी को चाहिए तो या फिर अपने GARTEN पर ही रख सकते हैं तो इस तरह से CUTING से हम बहुत सारे PLANTS तयार कर सकते हैं और जो भी प्लांट अपने गाडन में आप एड़ करते हैं तो यह भी कोशिस कीजिए कि उनके आप बीज कलिक्ट करके रख सके ताकि उनसे आप next year अगले साल आप उनसे बीज से बहुत सारे प्लांट तयार कर सकते तो इसको भी आप कीजिएगा क्योंकि मैंने भी इस साल कुछ बीज कलेक्ट करने को सोचा है मैंने अभी तक बीज कलेक्ट नहीं किये थे और नरसरी से मैं बेबी प्लांट लेकर ही आ रही थी तो आप भी चाहें तो अपने गाडन से ही बहुत सारे बीज इकठा कर सकते हैं और उसे बहुत सारे प्लांट तयार करके अपने गाडन को प्लांट से भर सकते हैं तो इस तरह से फ्रेंट्स मैंने गाडन की सुरुवात की थी और उसके बाद आप गंबलों की बात करें तो कुछ गंबले तो आप खरीच सकते हैं ग्रो बैग इस्तमाल कर सकते हैं या फि क्योंकि उनमें भी प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ करते हैं, बहुत अच्छे से चलते हैं, और दूसरी बात है friends, मिट्टी की, तो मिट्टी आपको बहुत अच्छी मिट्टी बनानी है, तो क्योंकि फर्टिलाइजर इतने ज़्यादा महंगे हो गए हैं, तो सभी जग गाउ में जो गाडनिंग करते हैं friends, उनको बहुत परसानी होती है, तो उनके लिए मैं यही कहना चाहूंगी, कि सेंड तो मिल जाती है, रेत तो गाउ में भी मिल जाती है, और कोको पीट वहां नहीं मिलता है, तो कोको पीट की जगह पर आप जो धान का जो भूसा आता है, उसको आप यूज कीजिए, और उससे मिट्टी तयार कीजिए, और fungicide powder नीमखली भी मिल जाता है, गाउ में सरसोखली भी मिल जाता है, और आप DAP का यूज कीजिए, DAP जो आता है, अक्सर खेती करने वाले इसको यूज करते हैं, तो आप उसका DAP को भी आप यूज कर सकत आते हैं, उस हिसाब से आप मिट्टी तयार कीजिए, तो इस तरह से फ्रेंड्स आप सुरुवात कीजिए, जब भी आप किसी चीज की सुरुवात करते हैं, तो उसका परिणाम अच्छा ही निकलता है, और हमेशा positive ही सोचिए, अच्छा सोचिए, जिससे की आपके जीवन म हम लगाते हैं, और उनमें जब flowering होती है, तो मन को कितनी खुसी होती है, ये तो मुझे लगता है कि जो plant लगाते हैं, वो ही अनुभा कर सकते हैं, क्योंकि देखने में तो ऐसा लगता है कि अरे ये flower तो कोई भी उगा सकता है, किसी से भी, या नरसरी से हम बना-बनाया plant ल बड़ी बात नहीं है, लेकिन जो खुद बीज से ग्रो करते हैं, और कटिंग से लगाते हैं, और उनकी देख भाल करने के बाद जो flowers हम पाते हैं, उनसे कितनी खुसी होती है, ये मुझे बहुत खुसी होती है, और मुझे लगता है कि हर gardeners को खुसी होती होगी, तो इस तर friends हैं, मेरे चैनल को देखते जरूर हैं, लेकिन मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियो की notification मिल सके, और अपने garden में जो plant यदी आप लगाते हैं उनमें आप बीज कलेक्ट करने को जरूर सोचिएगा, क्योंकि बीज से आपके पास बहुत सारे plant तयार हो जाएंगे, और मैं जो winter plant के seed कलेक्ट करूँगी, उसका वीडियो आप लोग से जरूर सेयर करूँगी, कि मैंने कौन-कौन से बीज इस समय कलेक्ट किये हैं, तो आ जी सकते हैं, क्योंकि मैं working woman हूँ, housewife नहीं हूँ मैं, तो मुझे घर को भी देखना पड़ता है, बाहर भी देखना पड़ता है, अपने बच्चों को भी देखना पड़ता है, मेरे दो बच्चे हैं, दो बेटे हैं, तो फिर भी मैं समय निकालकर इनको अपना समय देती तो समय तो सभी के पास होता है, बस आपको management करना पड़ता है, कि किस तरह से हम time निकालें, और दूसरी बात यह है friends की लगन भी होनी चाहिए, जिस चीज में आपको interest है, उसको आप मुझे लगता है कि जरूर कर सकते हैं, आपके पास जरूर समय निकल सकता है, तो इस तरह स आप अपने garden की देख भल कीजिए, और अपने garden को फूलों से महगाईए, और अपने gardening का सोग भी पूरा कर सकते हैं, तो यही मैं आप लोग से share करना चाहा रही थी, और gardening की सुरुवात, जितने भी मेरे नए viewers हैं, उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि gardening की सुरुवात जरूर कीज यदि आपको interest है, क्योंकि इनसे हमको oxygen भी मिलेगा, और हमारा घर जो है खुबसूरत भी लगेगा, बहुत सुंदर लगेगा, तो जो मेरे garden में आज इतने भी flowers हैं, वो night में आप लोगोंने मेरा view देखा, तो बताएगा जरूर कमेंट बॉक्स में, कि मेरे flowers और मेरी जो सो कुछ है, या gardening के प्रती जो मेरा लगाओ है, वो आप लोगों को कैसा लगा, तो देखे कैलेंचु के प्लांट कितने खुबसूरत लग रहे हैं, बहुत ही, सुंदर सुंदर कैलेंचु के प्लांट आपको मिल जाएंगे, और winter season में तो मिलते ही हैं, बहुत सारे, और इनकी लगता होगा कि कास मैं भी gardening करती या करता, और मेरे garden में भी इतने प्यारे-प्यारे से फूल होते, तो थोड़ी सी मेहनत तो हर चीज में करने पड़ती है, हमको भूख लगती है, तो हमें खाना ही पड़ता है, वो भी अपने हाथों से खाना पड़ता है, तभी हमारी भू फूलों को देखकर आपकी थकान भी बिल्कुल दूर हो जाएगी, और आपका घर भी बहुत खुबसूरत लगेगा, और आपका मन भी लगेगा फूलों में, और हम यदि अपने प्लांट को प्यार देते हैं, तो प्लांट से भी हमको बहुत सारा प्यार मिलता है, और तो हेंगिंग पॉट में देखें, पिटूनिया कितना खुबसूरत लग रहा है, बहुत ही सुन्दर, तो इस तरह से, तो हेंगिंग पॉट को भी जरूरी नहीं है, कि आप खरीद कर ही लगाएं, आप घर पर भी जो टोगरियां होती है, जो किचन में यूज करते हैं देखें कितने खुबसूरत लग रहे हैं, पिटूनिया के प्लांड, तो ओके फ्रेंड्स, गुड नाइट, फिर मिलती हूँ, बाई बाई